Hello, good morning student. Now we discuss our next topic, second equation of motion by graphical method. Okay, इस डायग्राम को हम एक बार पहले देख चुके हैं फर्स्ट इक्वेशन में। तो हमें क्या करना है, हम जानते हैं सेकंड इक्वेशन में हमें डिस्टेंस की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है ना। डिस्टेंस कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे जो ये डायग्राम बनाया हुआ है आप देख रहे हैं यहाँ पे triangle A E B, triangle A E B plus rectangle A O D E. Okay, जब हम एक ट्रायंगल और एक रेक्टेंगल को आपस में मर्ज करते हैं, जोड़ते हैं, तब हमें क्या मिलता है, हमें ट्रेपेजियम मिलता है, ठीक है ना। तो ट्रेपेजियम का जब हम एरिया कैलकुलेट करते हैं उससे हमें क्या मिलती है, डिस्टेंस मिलती है। Okay student, so now we can say that the distance travelled by an object in time t is equal to the area of trapezium. Area of trapezium कैसे कैलकुलेट करते हैं हम जानते हैं क्या होता है। एरिया ऑफ ट्रेपेजियम होता है half of vertical length multiply with base, यानी कि इसको हम कैसे लिखते हैं यहाँ पे, इसको हम लिखेंगे ऐसे B D plus O A multiply O D. Okay, B D means ये वाली लाइन और ओ ए मीन्स ये वाली लाइन। हम जानते हैं बी डी हमारा क्या है, बी डी हमारा ओ पॉइंट से सी पॉइंट तक के जो डिस्टेंस है, हमने ये दोनों इक्वल होती है, हमने पहले इसको बताया था आपको। तो पॉइंट ओ से पॉइंट सी तक की जो हम यहाँ से कैलकुलेट करते हैं वो क्या निकल के आती है, यहाँ से वेलोसिटी निकल के आती है, फाइनल वेलोसिटी हमारी, ठीक है ना। और ओ ए क्या है हमारा, इनिशियल वेलोसिटी है, ठीक है। तो उसको अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, ये बी डी की वैल्यू हमारे पास क्या है, B D is equal to, because B D is equal to O C, so O C plus O A multiply O D. Okay, half multiply O C की वैल्यू क्या है हमारे पास?